हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि जेटीज, पियर्स एंड वॉर्फ्स क्या होते हैं। जैसा कि मैंने पहले इसके स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स में आपको इनका एक ब्रीफ डेफिनेशन दे दिया है, अब हमको क्या, हम इसको इस लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो ये बोलता है जेटी क्या होता है। जेटी एक आपका नैरो स्ट्रक्चर होता है जिन्हें कंस्ट्रक्ट किया जाता है शोर से लेके डीप वाटर तक। मान के चलो यदि ये समुद्र का किनारा है तो समुद्र के किनारे से आप कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट करोगे और डीप सी के तरफ क्या करोगे, इसका कंस्ट्रक्शन करोगे। तो ये आपका क्या कहलाता है, जेटी कहलाता है। जिसमें ये जो जेटी होता है इसमें आपका बर्थिंग की फैसिलिटी भी प्रोवाइड की जाती है। तो आपका ये जो जेटी है या तो आप दोनों तरफ से यूज़ कर सकते हो फॉर बर्थिंग प्रोसेस, या फिर आप उसको एंड की तरफ से भी आप यूज़ कर, ये एक तरफ से भी आप यूज़ कर सकते हो। तो आप ये बोल सकते हो ये जो जेटी होता है इसका जो तीन तरफ से जो है ये आपका ओपन होता है, पहला तो एक तरफ, फिर then second side, then from front. तो ये तीन साइड से आपका क्या होता है, स्ट्रक्चर जो होता है वो ओपन होता है। अब जेटीज जो हैं वो ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो पाइल्स की तरह आपके प्रोजेक्टेड होते हैं, तो उन्हें आप क्या कहोगे, जेटीज कहोगे। जेटीज जो हैं या तो सी पे बनाया जाता है या फिर आपका नेविगेबल रिवर के ऊपर क्या है इसका कंस्ट्रक्शन किया जाता है। तो ये जैसे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा कि ये शोर से लेके आपके डीप सी के तरफ कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। इसका इस तरफ भी एक्सपोज्ड है, इस तरफ भी एक्सपोज्ड है, as well as front portion भी इसका एक्सपोज्ड होता है। आगे ये बोलता है कि जेटी का जो स्ट्रक्चरल डिज़ाइन होता है वो सिमिलर होता है ब्रेक वाटर की तरह, and these structures are expose to severe wave action. तो जो भी वेव्स कॉज हो रहे हैं सीवियर वेव्स, वो इससे आपके टकराएँगे, किससे, आपके जेटीज से। तो ये क्या होता है, आपका जेटी होता है जिसे हार्बर में हम कंस्ट्रक्ट करते हैं for the process of berthing. आगे ये बोलता है पियर्स क्या होता है। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है क्या, पियर्स। तो पियर्स बोलता है ऐसे स्ट्रक्चर जिन्हें परपेंडिकुलर बनाया जाता है शो, शोर ऑफ सी के, कि उन पे आ, उन्हें आप क्या कहोगे, पियर्स कहोगे। तो इन सी पियर्स को ऐसी जगह, मतलब ऐसे जगह कंस्ट्रक्ट किया जाता है जहाँ वाटर डेप्थ ज़्यादा नहीं होता एंड जहाँ पे नेचुरल हार्बर कन्वीनियंट नहीं होता फॉर बर्थिंग प्रोसेस। बहुत सारे केसेस में पियर्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता है बाय यूजिंग पाइल्स कॉलम्स के साथ, so that enough space uh, should be available for ocean current to flow without causing any obstruction. तो ये होता है आपके क्या, पियर्स।
तो ये पियर के कंपोनेंट्स होते हैं और ये एक्चुअल में इस तरीके से आपका दिखेगा। नेक्स्ट है आपका पियर हेड। तो पियर हेड क्या होता है, हार्बर के एंट्रेंस पे बनाया जाता है। जो पियर हेड है वो तीन साइड से आपका क्या रहता है, एक्सपोज रहता है, इसलिए इस पे आपके ज़्यादा शॉक्स एंड वाइब्रेशंस आते हैं एज कंपेयर टू आपके ब्रेक वाटर। तो इस तरफ से भी आएगा, इस तरफ से आएगा, एज वेल एज फ्रंट से भी आता है। नेक्स्ट है आपका वार्फ। वार्फ का मीनिंग होता है यार्ड, या फिर आप बोल सकते हो एन आउटडोर प्लेस जहाँ वर्क किया जाता है, तो उसे आप क्या कहोगे, वार्फ कहोगे। तो ये बोलता है वार्फ आपका लैंडिंग प्लेस या बोल सकते हैं प्लेटफॉर्म बनाया होता है जो आपका नियर आप शोर के अलोंग बनाते हो शिप्स के लिए। तो वार्फ एक वर्किंग प्लेटफॉर्म होता है जिसे शोर के अलोंग आपका बनाया जाता है। वार्फ का जो लेवल होता है वो अबव होता है आपके हाई वाटर लेवल से, लेकिन इसके साथ ही साथ it should be economical to load the vessel when water level is low. तो ये होता है आपका क्या, वार्फ। तो इस तरीके से ये कुछ इसका स्ट्रक्चरल कंपोनेंट आपको दिखेगा। Thank you.